चुनाव के जो नतीजे आए हैं वो कुछ चौंकाने वाले भी हैं, कुछ खुशी देने वाले हैं, तो कहीं निराशा भी हुई है। इसी विषय पे आज हम बात करने के लिए पहुँचे हैं, भाजपा नेता हैं कुंवर सिद्धराज सिंह जी। उनसे आज हम बात करेंगे कि आखिर वो इन चुनाव को किस प्रकार से देखते हैं। बहुत बहुत स्वागत आपका सिद्धराज जी, जो आपने हमें टाइम दिया। जिस तरीके से कल गुजरात विधानसभा चुनाव के नतीजे आए, हिमाचल क्या आए और उत्तर प्रदेश में जो उपचुनाव हुए हैं, चाहे वह मैनपुरी का हो या फिर रामपुर का हो, किस नज़रिए से देखते हैं आप उसे?
सबसे पहले आशीष जी, मैं आपका धन्यवाद देता हूँ और आपके सारे श्रोताओं को सबको नमस्कार करता हूँ। ये पहले गुजरात से शुरू करता हूँ। जैसे कि हम लोग जानते हैं, नरेंद्र मोदी जी जब से गुजरात के सीएम बने तब से गुजरात में जो विकास चला है उसकी रफ्तार अभी तक धीरी नहीं हुई और इसका प्रमाण गुजरात के चुनाव है। कांग्रेस, आम आदमी पार्टी ने बहुत ज़्यादा लोगों को भ्रमित करने की कोशिश करी और वो उसमें सफल नहीं हुए। जनता ने और भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत करी है, मैं उसके लिए उन्हें धन्यवाद देता हूँ। हर हर मोदी, घर घर मोदी गुजरात में हुआ है।
सत्ताईस साल से जिस प्रकार से वह भारतीय जनता पार्टी शासन कर रही है, भारतीय जनता पार्टी का राज है और वो सरकार चला रही है, लगता था कि कहीं ना कहीं पार्टी विरोधी जो लहर चल रही है तो वो कांग्रेस को या आम आदमी पार्टी को उससे फ़ायदा होगा या भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा।
दरअसल सत्ताईस तारीख, सत्ताईस सालों से, वर्षों से जो गुजरात की जनता ने अपना विश्वास दिखाया है पार्टी पे, इससे जो विपक्षी विरोधी पार्टियाँ हैं उसमें बड़ी निराशा है और उन्होंने जो बातें कही, चाहे किसी के स्वाभिमान को ठेस पहुंचाई, चाहे कुछ बातें उन्होंने पथ से अलग हटके करी, मैं उनकी निराशा को कहता हूं कि ज़्यादा निराशावादी ना हो, पर जो कर रहे हैं करते रहें, जो हम लोगों को करना है हम करते रहेंगे। और गुजरात का चुनाव इस बात का प्रमाण है कि जनता ने 27 साल में हुए विकास को प्रथम रखा है और प्रदेश को प्रथम रखा है।
सिद्धराज जी, जिस प्रकार से देखा गया कि गुजरात के विधानसभा चुनाव में निन्यानवे सीटों से लेकर और भारतीय जनता पार्टी ने रिकॉर्ड तोड़, मतलब इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है कि एक सौ छप्पन सीटें जीती है। वही कांग्रेस, अगर हम बात करें 2017 की, तो उसमें 77 सीटें आई थी कांग्रेस की, लेकिन आज वो 17 पे सिमट के रह गई। इसका कारण क्या है? एक तरफ राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा निकाल रहे हैं और दूसरी तरफ कांग्रेस की इतनी बुरी दुर्दशा कभी इतिहास में नहीं हुई जिस प्रकार से गुजरात में हुई है।
एक कहावत है, तुमसे हो ना पाएगा भैया और भारत तुमसे जुड़ ना पाएगा भैया, बस लगे रहो, जो कर रहे हो करे रहो, जो हमें जो हमें करना हम करते रहेंगे, यही कहना चाहता हूँ।
आप जिस तरीके से हम बात करते हैं अगर यूपी के उपचुनाव की, तो हम सबसे पहले आपसे बात करेंगे मैनपुरी के जो लोकसभा का उपचुनाव हुआ उसमें डिम्पल यादव भारी मतों से जीती हैं, लगभग उनको छः लाख वोट मिले हैं और जो भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी थे उनको लगभग तीन लाख, तो आधे आधे वोटों का मार्जिन रहा। ये कैसे हो पाया? मतलब भारतीय जनता पार्टी वहाँ एक नया इतिहास रचने जा रही थी, कह रही थी कि इस बार हम ये सीट जीतेंगे, बड़े बड़े दावे कर रही थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वहाँ खुद जनसभाएं की, उसके बावजूद भी क्या कारण रहा कि जो भारतीय जनता पार्टी को वहाँ जीत नहीं मिल पाई?
देखिए, प्रत्याशी चाहे गुजरात के हों, चाहे हिमाचल के हों, चाहे यूपी के हों, जो भी प्रत्याशी जीते, किसी पार्टी जीते, मैं सबको जो है मुबारकबाद देना चाहता हूँ। और रही डिम्पल यादव जी की बात, बहुत बढ़िया जीती हैं, पर उसके पीछे मुझे एक ही कारण नज़र आ रहा है, वो है नेताजी का इस दुनिया से चले जाना। तो जो लोगों की उन्हें भावनाओं का फ़ायदा मिला है, इसी फ़ायदे के मारे वो जीती हैं। आगे देखना है, जनता जनार्दन है, जनता उनके काम देखेगी और अगर उनको समझ में आएगा तो दोबारा चुनेगी, वरना भारतीय जनता पार्टी जनता के लिए हमेशा खड़ी हुई है।
रामपुर में जिस तरीके से हमें देखने को मिला, वहाँ देश इतिहास जब से आज़ादी मिली देश को तब से लेकर आज तक वहाँ भारतीय जनता पार्टी का कोई भी प्रत्याशी जीत हासिल नहीं कर पाया। लेकिन इस बार हमें देखने को मिला कि आकाश सक्सेना जो वहाँ से प्रत्याशी थे भारतीय जनता पार्टी के, उन्होंने आसिम रजा को लगभग चौंतीस हज़ार वोटों से हराया है। और समाजवादी पार्टी आप पर आरोप लगा रही है भारतीय जनता पार्टी पर कि आपने धांधली करवाई है और चुनाव ईवीएम में गड़बड़ी हुई है, उस पर क्या कहना चाहते हैं आप?
जिनके घर शीशे के होते हैं वो औरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंकते। सबसे पहले मैं आके सक्सेना जी को हृदय की गहराइयों से मुबारकबाद, शुभकामनाएं देना चाहता हूं। उन्होंने वाकई में इतिहास रचा है। जब से भारत आज़ाद हुआ है तब से रामपुर में कोई भी हिंदू आज तक चुनाव नहीं जीता है शहर से, और ये भारतीय जनता पार्टी की मेहनत है। और रही बात विपक्षियों का ये कहना कि चुनाव में धांधली हुई है, तो सबको पता है समाजवादी पार्टी बसपा की सरकारों में किस तरीके की धांधलियाँ होती थी। लोगों के पर्चे पहले ही फाड़ दिए जाते थे, पर्चे जमा नहीं होते थे। जनता से जाके इसका पता करिए, सच्चाई यही है।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने वहाँ जनसभा की तो उनका कहना था कि ये आजम खां की सब करनी है, जिस प्रकार से वो सज़ा भुगत रहे हैं या उनको कानूनी जो दांव पेच हैं उनका सामना करना पड़ रहा है, तो लगता है कहीं ना कहीं कि वहाँ की रामपुर की जनता आजम खां के अत्याचारों से ऊब चुकी थी और वो छुटकारा पाना चाह रही थी।
सबसे पहले तो योगी जी का नेतृत्व, योगी जी बहुत ही ओजस्वी तेजस्वी, हमारे प्रदेश की आन बान शान। मैं दिल्ली भी अभी चुनाव लड़ा के आया हूँ एमसीडी का, वहाँ पे भी योगी जी के नाम पे वोट पड़ा है। जो भी कह रहे हैं मैं पूर्णतः उनकी बात से सहमत हूँ। रही बात आज़म खान जी की, तो यही आज़म खान जी थे जिन्होंने कि नवाबों के खिलाफ बुगल बजाया था, हाय नवाब हाय नवाब कहते थे। आज इतना हो गया कि नवाबों से भी ज़्यादा जो है उनके पास धन संपत्ति हो गई, इसका उन्हें जवाब पहले देना चाहिए।
सिद्धराज जी, एक सवाल और मैं आपसे करूँगा। जिस तरीके से दिल्ली में आम आदमी पार्टी एमसीडी का चुनाव जीती और पंद्रह साल का जो राज था भारतीय जनता पार्टी का, उसे ध्वस्त कर दिया, उसके किले को भेद दिया। वहीं आम आदमी पार्टी के जो मुखिया अरविंद केजरीवाल, वो बड़े बड़े दावे कर रहे थे और उन्होंने तक तो यहाँ एक लिखित में एक लेटर भी जारी किया था कि केंद्र सरकार ने गुजरात में आईबी की टीम भेजी है जो आम आदमी पार्टी को पूर्ण बहुमत की सरकार दिखा रही है। तो अब वो कुछ उनका जवाब नहीं आ रहा है, क्या कहना चाहते हैं इस पर? हालांकि वो पाँच सीटों पर सिमट के रह गई वहाँ।
देखिए, दिल्ली, मैं फिर से वही बात कहूँगा, जनता जनार्दन है, जो भी जनता ने फैसला दिया है हम सबको उसे स्वीकारना है। पर दिल्ली में अभी मेयर की लड़ाई ख़त्म नहीं हुई है। आम आदमी पार्टी ने झूठी बातों से, ढकोसलों से सरकार भले ही बना ली है, पर मेयर के लिए बारह कहते हैं जिन्हें वाइजमैन, उसके बाद आपके सारे सांसद और आपके जितने विधायक हैं वो सब वोट करते हैं। मैं विश्वास दिला देना चाहता हूं, दिल्ली का मेयर भारतीय जनता पार्टी का बनेगा।
सिद्धराज जी, जिस तरीके से बरेली की जनता आपको चाहती है, क्योंकि आपका जो व्यवहार है वो बहुत सादगी भरा है, ये देखने को भी मिलता है और सुनने को भी मिलता है। आपके पिताजी भी कई बार के सांसद और मंत्री विधायक रह चुके हैं, तो लगता है कि भविष्य में अगर पार्टी आपके ऊपर कोई जिम्मेदारी को देखते हुए भरोसा करेगी तो आप उसे निभाएंगे।
देखिए, सबसे पहले मैं भोलेनाथ का और आप सब लोगों का धन्यवाद देता हूँ। मैं बहुत छोटा हूँ, पहली कक्षा का विद्यार्थी हूँ और आप लोग मेरी अगर कोई गलती होती तो माफ़ कर देते हैं। मैं हमेशा सबके साथ रहता हूँ, अपने लोगों के साथ रहता हूँ, इसमें ज़्यादा कुछ लगता नहीं। और रही बात पार्टी की जिम्मेदारी की, पार्टी जिम्मेदारी देती है, मैं पूरी निष्ठा कर्मठता से जिम्मेदारी निभाता हूँ। पार्टी ने मुझे जहाँ जहाँ जिम्मेदारी नहीं भी दी, मैंने वहाँ पे भी जाके पार्टी की सेवा करी। आगे भी मुझसे जो भी प्रयास होगा मैं पार्टी की सेवा करता रहूँगा।
धन्यवाद आपका सिद्धराज जी। बात की हमसे सिद्धराज जी ने और बड़ी बेबाकी से सवालों के जवाब दिए। इसी के साथ कैमरा पर्सन आकाश सैनी के साथ न्यूज़।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।